बर्गर भोटीक में आपका स्वागत है आज हम आपको शरारा बनाना बताएंगे जो दो पाईचों के शरारे आजकल पैशन में हैं वो बनाना बताएंगे कि उसकी कटिंग कैसे होती है सबसे पहले तो हमने 3 मीटर कपड़ा डबल किया हुआ है लंबाई से हमने 3 मीटर कपड अब ही हमने बंद भाग रख लिया है दूसरी साइड और खुले भाग की साइड हम बैठे हैं इसमें हम अब ऊपर की तरफ जहां हमारी नोक बन रही है वहां हम लेंगे हीप्स का चौथाई भाग अगर हमारे हीप्स हैं 36 तो 9.36 यह चौथाई भाग होगे लेकिन इसमें हमें प्लस भी करना है एक से डेड़ इंच हम प्लस कर सकते हैं तो साड़े दस लेंगे हम यह हमारा निशान यहां लगेगा साड़े दस पर यह हमने निशान लगा लिए यह ध्यान रखें निशान को ऐसा यह ऐसा चाहिए 37 इंच तो दो इंच हम उपर बैल्ट के लिए निकाल देंगे जो हमारी लाश्टिक अलग से लगेगी उसके लिए निकालने के बाद जहां हमारा 37 आ रहा है उससे अधा इंच पालतू पर निशान लगाएंगे इस तरह निशान लगाते रहेंगे हम 37 पे उपर से बराबर करके जहां भी 37 आ रहा है हमारा इस तरह निशान लगाते रहेंगे कि देखिये हमारा यह गोलाई सी बन चुकी है इन निशानों को अगर आम आपस में मिलाएंगे तो यह गोलाई बन जाएगी अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें कि देखिये लिए जिन लोगों को जादा कया परहना है उनके लिए तो यह टोटल हैं बहुत अच्छा है लेकिन जिविए झिंडर हम क्या क्पने हैं यहां से अमें जितना लगाएंगे और ये निशान हम अपने लंबाई वाले निशान से मिला देंगे अगर ये मिलाने के बाद खुले खाट की तरफ से हम आसन काटेंगे ये इंच अंदर की तरफ निशान लगाएंगे आसन के लिए लंबाई लेंगे अगर हमें तयार आसन तेरा इंच का रखना है तो दो इंच उपर निकाल के इस तहाँ ये दो इंच उपर निकाल दियो और तेरा जहां भी आ रहा है वहां निशान लगाके एक इंच इदर लिया है तो एक ही इंच इदर लेंगे हम और इसको और यहां आधह इंज की गोलाई कर देंगे अ लिए देखिए यह हमारे शरारे का ड्राफ लग चुका है इसकी कटिंग करके हम अपने शराला बना देंगे कि चलिए अब हम कट इस पहले एक बात और बता दू आपको यह जो हमारा हिस्सा है इतना इधर कि यहीं तक है उपर वाला हिस्सा नीचे वाला नीचे तक है तो यहाँ जो हमारी इधर से यह इधर से कटिंग निकलेगी उसका हम जो डाल देंगे यहां पर ठीक है वह डालना हमारी कटिंग हो है अब यह जोड आलना मताउँ है आपको आंग देखिए हमारा कप्ड़ा जय कटिंग में से निकला कंपे एक्ष्ट पर नहीं था इसलिए हम इस कटिंग के कप्ड़े को ही इसमें जोड़ेंगे इसके लिए हम किनारी की ऊपर आधा इंच चड़ाकर रखें तरह रहा है और यह ऐसे है काटिंग हो जाएगी जोड़ इसको इसमें लगाए नहीं आपको जोड़के बताऊंगी सबसे पहले हम खोल के देखते हैं इसको यह देखे हमारी कटिंग हो चुकी है अब हम इसका आसन जोड़ेंगे आसन कैसे जोड़ेंगे यह सीधा इस तरह रखेंगे और सीधे पर सीधा यह इस तरह रखेंगे आसन पर स्लाई लगाएंगे हम आसन पर सलाई लखाएंगे इसłoवे ज़ूपर ऊपर हमारे पटी लगेगे नाडा आयाश्क Commerce वी आफकते हैं तो वह उपर जुड़ेगी, इसलिए हमने पहले ही एक से डेडिंज छोड़ दी, देखिए ये जुड़ चुका है हमारा, और ये हमने इसलिए बॉस खुला छोड़ दिया, कि हाँ हम बैट लगाएंगे इदर, चार इंचे कटेंग करके, अब चलिए मैं आपको जोड डालना बताती हूं कि ये जोड हम कैसे डालें, ये सीधे पर सीधा रखकर हम जोड देंगे, इस तहां, ये देखिए हमारा जोड ये लग चुका है जोड और ये हमारा बराबर आ गया, और ये हमारा अब हम इसकी पिटिंग करके, इस तरह से पिटिंग करके, और नीचे बरीक अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो मेरे वीडियो को लाइफ करें और मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, थैंक्यू